हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर को शुरू करने से पहले आप सब जरा सोचिए कि आप जो ये डेली स्कूल आते हैं, पढ़ाई करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, ये सब क्यों? अब आप कहेंगे ऑब्वियसली क्योंकि हमें बड़े होकर अच्छी जॉब्स करनी है, मनी अर्न करनी है, सक्सेसफुल बनना है। बिल्कुल सही। तो यानी कि अगर आप सबके इतने सारे अलग-अलग ड्रीम्स हैं और अगर यही क्वेश्चन आप अपने फ्रेंड्स से पूछें, आप अपने सभी क्लासमेट से पूछें, तो सबके जवाब अलग-अलग होंगे। अगर आप उनसे पूछें कि वो बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं, तो कोई कुछ कहेगा तो कोई कुछ। उसी तरह से आप सभी के पेरेंट्स भी, वो भी तो कितने डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में काम करते हैं अपनी मनी को अर्न करने के लिए। यानी कि दोस्तों, कितने सारे डिफरेंट फील्ड्स हैं जिनमें काम करके हम अपनी मनी को अर्न कर सकते हैं। और अगर हमें अपने लिए सही फील्ड चुननी है तो ये बहुत जरूरी है कि हम इन डिफरेंट फील्ड्स के बारे में अच्छे से जानें और समझें। इसीलिए हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉब्स को क्लासिफाई किया है तीन मेजर सेक्टर्स में, जिनके बारे में हम आज के लेक्चर से जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, इकोनॉमिक एक्टिविटीज को, यानी कि उन एक्टिविटीज को जिनसे हम मनी अर्न करते हैं, हमने उन्हें क्लासिफाई किया है तीन मेजर सेक्टर्स में। और इन तीनों सेक्टर्स के बारे में अच्छे से समझने के लिए चलिए मैं आपको लेकर चलती हूँ एंशिएंट टाइम में। उस टाइम में जब ह्यूमैनिटी की शुरुआत हुई, एंशिएंट टाइम में लोगों का लाइफ ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी जैसी आज हम सबकी है। हमारे पास इतने सारे रिसोर्सेज हैं, इतनी सारी फैसिलिटीज हैं, हमारा लाइफ जीना इसीलिए इतना सिंपल हो चुका है। लेकिन तब लोगों के पास कुछ भी नहीं था। देखिए कैसे लोगों का सर्वाइवल इतना ज्यादा डिफिकल्ट था। और अगर यहीं से हम कोई भी एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लें, चलिए जैसे कि हम क्लोथ्स का एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो देखिए कैसे इन लोगों ने अपनी बॉडी को लीव्स से कवर किया हुआ है, क्योंकि तब क्लोथ्स जैसा कोई रिसोर्स इनके पास था ही नहीं कि ये खुद को प्रोटेक्ट कर सके, अपनी बॉडी को कवर कर सके। इसलिए लोग लीव्स से अपनी बॉडी को कवर करते थे। पर विंटर सीजन या फिर रेनी सीजन में कितना ज्यादा मुश्किल हो जाता होगा सर्वाइवल, ऐसे में लीव्स के साथ खुद को कवर करके रखना। इसीलिए दोस्तों, जब विंटर सीजन में एक एंशिएंट मैन के मन में जब उसने सामने बैठी शीप्स को देखा तो ख्याल आया कि ये शीप इतनी ठंड में भी इतनी आराम से कैसे बैठी है। तब उसे एहसास हुआ कि शीप को गर्मी मिलती है उसके स्किन से, उसके हेयर से, और उसने सोचा कि क्यों ना मैं भी इस शीप के हेयर उतार कर अपनी बॉडी पर लगा लूं, हो सकता है कि मैं भी खुद को वार्म रख पाऊं। और जब उसने ऐसा किया तो उसे सच में एहसास हुआ, उसे पता चला कि उसके हेयर यानी कि शीप के हेयर और शीप की स्किन ही है जो उसे इतना प्रोटेक्टेड रखते हैं, उसे वार्म रखते हैं। और तब सभी एंशिएंट लोगों ने इस तरह से शीप के हेयर से यानी कि वूल से अपनी बॉडी को कवर करना और प्रोटेक्ट करना शुरू किया। दोस्तों, एंशिएंट मैन ने इस तरह से नेचर से अपनी नीड्स को पूरा किया।
एनिमल स्किन और एनिमल हेयर से उन्हें क्लोथ्स मिले और बाकी की नेचर फार्मिंग से, ट्रीज से, प्लांट से उन्हें अपने लिए फूड। लेकिन दोस्तों ये तो बात हुई एंशिएंट टाइम की। अगर आज हम रीसेंट टाइम्स को भी देखें तो देखिए आज भी हम नेचर से कितनी सारी चीजें लेते हैं अपने सर्वाइवल के लिए, जैसे कि wheat, rice, cotton, milk, eggs और न जाने कितना कुछ। ऐसे कितने बेसिक गुड्स हैं जो नेचर हमें प्रोवाइड करता है। स्टूडेंट्स, यही है प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर वो सेक्टर है जो नेचर से हमें बेसिक गुड्स प्रोवाइड करता है और इसीलिए इसके इस खास फीचर की वजह से इसे एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर भी कहा जाता है। दोस्तों एंशिएंट मैन की स्टोरी को एक बार दोबारा से रिकॉल करिए और जरा सोचिए कि क्या इस तरह से एनिमल स्किन और एनिमल हेयर को आप अपनी बॉडी पर लगा सकते हैं? क्या उसे कंफर्टेबली पहना जा सकता है? नहीं, क्योंकि वो तो आपकी बॉडी पर स्टिक ही नहीं करेगी। और यही सारे सवाल, यही सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हुई एंशिएंट मैन के सामने, क्योंकि उनके पास वूल जैसे और भी बहुत सारे गुड्स तो आ गए, पर उन्हें ये नहीं पता था कि इन्हें यूज कैसे किया जाए। इसीलिए उन लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम काम को डिवाइड कर लें, जैसे कि कुछ लोग फार्मिंग करेंगे ताकि वो अपनी फूड की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकें और कुछ लोग एनिमल स्किन और एनिमल हेयर को कलेक्ट कर कर उनसे क्लोथ्स बनाएंगे। और इस तरह बहुत सालों तक एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन लोगों ने निडल बनाई, जो कि उन्होंने वुड से और एनिमल बोन से बनाई, जिसकी हेल्प से उन्होंने एनिमल स्किन और हेयर को वीव किया क्लोथ बनाने के लिए, जिसमें वो बहुत सक्सेसफुल रहे। आज यही एग्जाम्पल हम अपने आसपास बहुत आसानी से देख सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हम सब जूस पीना बहुत प्रेफर करते हैं, पर क्या हमें नेचर से जूस मिलता है? नहीं, नेचर तो हमें फ्रूट्स देती है और इन फ्रूट्स को प्रोसेस कर कर, इन्हें मैन्युफैक्चर कर कर इंडस्ट्रीज इन्हें जूस के तौर पर तैयार करती हैं जिसे हम पीते हैं। उसी तरह से कॉटन टी शर्ट्स, हम सब कॉटन टी शर्ट पहनते हैं, पर क्या हम फार्म में जाकर कॉटन प्लांट को लाकर अपनी बॉडी पर लगा लेते हैं? नहीं, बल्कि कॉटन प्लांट से थ्रेड और फिर उसके बाद कॉटन टी शर्ट बनाई जाती है फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में। यही है हमारा सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में सभी फैक्ट्रीज, सभी इंडस्ट्रीज आ जाती हैं जो कि गुड्स को प्रोसेस करती हैं, उन्हें मैन्युफैक्चर करती हैं और हमारे यूज के लिए तैयार करती हैं। और इसके इसी खास फीचर की वजह से इसे इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है। देखा दोस्तों किस तरह से हमने इकोनॉमिक एक्टिविटीज को इन अलग-अलग सेक्टर्स में क्लासीफाई किया जो अपना रोल बहुत अच्छे से प्ले करते हैं। दोस्तों इस तरह से प्राइमरी सेक्टर यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर जो कि हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर है, पूरी तरह से अपना रोल प्ले करते हैं, अपने काम को अच्छे से पूरा करते हैं। नेचर से आए हुए गुड्स को इंडस्ट्रियल सेक्टर में जाकर कन्वर्ट किया जाता है ताकि हम सब उसे यूज कर सकें। और इस तरह से एंशिएंट मैन से सीख कर हम लोग आज भी पूरी तरह से अपनी जरूरतों को पूरा कर पाते हैं। वैसे स्टूडेंट्स, हमने एंशिएंट टाइम की बात तो बहुत कर ली, चलिए अब बात करते हैं रिसेंट टाइम्स की। आज अगर हमें अपने लिए कुछ भी चाहिए होता है, जैसे कि कोई मिल्क प्रोडक्ट, कोई भी फूड आइटम, कोई भी कॉटन क्लोथ या कुछ भी, तो क्या हम फार्म या फिर इंडस्ट्री से जाकर इन्हें अपने लिए लेकर आते हैं? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि हम तो ये सब कुछ मार्केट में शॉप से लाते हैं। तो सोचने वाली बात है कि ये सभी गुड्स फार्म और इंडस्ट्री से मार्केट तक कैसे पहुंचते हैं? हम तो फार्म नहीं जाते इन्हें लेने, ना ही शॉपकीपर जाता है।
दरअसल स्टूडेंट्स, इसीलिए ताकि पूरी तरह से प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर के गुड्स को हम तक पहुंचाया जा सके, हमने इकोनॉमिक एक्टिविटीज को डिवाइड किया तीसरे सेक्टर में, थर्ड मेन सेक्टर में, जिसका नाम है टर्शरी सेक्टर। इस सेक्टर का काम किसी भी गुड को प्रोड्यूस करना नहीं है, बल्कि ये गुड सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ये सेक्टर पूरी तरह से सपोर्ट करता है और पूरी तरह से ग्रोथ की नई अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को, ताकि ये दोनों सेक्टर्स अपने गुड्स को अच्छे से प्रोड्यूस कर सकें। और टर्शरी सेक्टर इन्हें इनके बनाए हुए गुड्स को ट्रांसपोर्टेशन के जरिए मार्केट तक पहुंचाता है। इनफैक्ट कुछ गुड्स ऐसे भी होते हैं जिन्हें फ्यूचर के लिए सेव करके स्टोर करके रखना पड़ता है, तो ऐसे में टर्शरी सेक्टर इन्हें स्टोरेज की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। स्टूडेंट्स, आज टर्शरी सेक्टर इतना वास्ट है कि इसमें बैंकिंग से लेके कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन और न जाने ट्रेड जैसी कितनी सारी फैसिलिटीज आ जाती हैं। लेकिन सबसे ज्यादा मेजर रोल आज की डेट में अगर कोई प्ले कर रहा है तो वो है information technology. Students, information technology का मतलब है, जैसे कि अगर मैं आपको कुछ छोटे से एग्जाम्पल से समझाऊं तो एटीएम बूथ्स, इंटरनेट बैंकिंग या फिर कॉल सेंटर्स, इन सभी सर्विसेज के बारे में हम अच्छे से जानते भी हैं और इन्हें यूज भी कर सकते हैं। तो ये सभी सर्विसेज हमें प्रोवाइड करता है टर्शरी सेक्टर और ये सर्विसेज आज हमारी लाइफ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुकी हैं। तो यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आज सर्विस सेक्टर में एक बहुत ही मेजर और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं आपको इस सेक्टर के बारे में एक और बहुत ही खास बात बताना चाहूंगी और वो ये है कि इस सेक्टर में कुछ ऐसी एक्टिविटीज भी आती हैं जो कि पूरी तरह से इंडिपेंडेंट हैं। वो प्राइमरी या सेकेंडरी सेक्टर को कोई सपोर्ट प्रोवाइड नहीं करती, लेकिन वो एक्टिविटीज सोसाइटी की ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा हेल्पफुल साबित हुई हैं, जैसे कि डॉक्टर्स, टीचर्स, लॉयर्स, कोबलर या वॉशरमैन। ये इंडिपेंडेंट एक्टिविटीज सोसाइटी की ग्रोथ में हेल्प करती हैं। देखा दोस्तों किस तरह से टर्शरी सेक्टर अपनी सर्विसेज के जरिए इकोनॉमिक एक्टिविटीज में और हम सब की लाइफ्स में इतना इंपॉर्टेंट और मेजर रोल प्ले कर रहा है, और इसीलिए इसके इस खास फीचर की वजह से इसे सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है। देखा दोस्तों किस तरह से हमने सभी इकोनॉमिक एक्टिविटीज को इतनी सारी डिफरेंट फील्ड्स को क्लासीफाई किया तीन मेजर सेक्टर्स में, और ये तीनों सेक्टर्स पूरी तरह से अपना रोल प्ले करते हैं, अपने काम को अच्छे से पूरा करते हैं। और अगर एक बार फिर से हम आज की स्टोरी को रिकॉल करें तो I am sure आपने ये जरूर नोटिस किया होगा कि तीनों सेक्टर्स की एक्टिविटीज पूरी तरह से इंटरलिंक्ड हैं, वो इंटरडिपेंडेंट हैं। दोस्तों अगर हम प्राइमरी सेक्टर की बात करें यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर की, वो जो गुड्स बनाता है, नेचर से हमें वो जो गुड्स प्रोवाइड करता है, उनमें से कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जिन्हें हम डायरेक्टली यूज नहीं कर पाते, इसीलिए उन्हें प्रोसेस करने का काम करता है सेकेंडरी सेक्टर यानी कि इंडस्ट्रियल सेक्टर। और इन दोनों सेक्टर्स के बनाए हुए गुड्स को मार्केट तक पहुंचाने का, ताकि हम लोग इसे यूज कर सके, ये काम करता है टर्शरी सेक्टर यानी कि सर्विस सेक्टर। तो दोस्तों इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये तीनों सेक्टर्स इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इतना ज़्यादा एक दूसरे के काम को इफेक्ट करते हैं कि अगर एक भी सेक्टर ने अपना काम नहीं किया या कुछ भी हो गया तो वो उसका इफेक्ट बाकी दोनों सेक्टर्स पर पूरी तरह से पड़ेगा। चलिए इसे और अच्छे से समझते हैं एक एग्जाम्पल की हेल्प से।
देखिए स्टूडेंट्स, आज हम सब पेपर का बहुत यूज करते हैं। हमें अपनी क्लासरूम में काम करना हो, होमवर्क करना हो, एग्जाम्स देने हो या फिर रियल लाइफ में भी हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से पेपर को यूज करते ही हैं। तो क्या आपने सोचा है कि ये पेपर आता कहाँ से है? दरअसल ये पेपर बनाया जाता है सेल्यूलोज फाइबर से, जो कि मिलता है ट्रीज से। फार्मर कुछ स्पेसिफिक प्लांट्स और स्पेसिफिक ट्रीज को ग्रो करते हैं जिनसे सेल्यूलोज फाइबर मिलता है, और फिर इंडस्ट्रीज फार्मर से इस सेल्यूलोज फाइबर को लेकर इसे प्रोसेस करती हैं और फिर इससे पेपर शीट्स और नोटबुक्स बनाती हैं। टर्शियरी सेक्टर तब सेकेंडरी सेक्टर यानी कि इंडस्ट्रीज के बनाए हुए इन पेपर शीट्स और नोटबुक्स को मार्केट के जरिए हम सब तक पहुंचाता है। तो यानी कि हम सब अपनी रिक्वायरमेंट्स, अपनी नीड्स को इसीलिए पूरा कर पाते हैं क्योंकि ये तीनों सेक्टर्स प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी अपना अपना रोल बहुत अच्छे से प्ले करती हैं। पर जरा सोचिए क्या होता अगर इनमें से कोई भी सेक्टर अपना काम करने से मना कर देता या वो किसी भी तरीके से अपना काम ना कर पाता। जैसे कि अगर फार्मर इन ट्रीज को ग्रो ही ना करते या फिर इंडस्ट्रीज इसे प्रोसेस करके इससे पेपर शीट्स ना बनाती। इनफैक्ट अगर टर्शरी सेक्टर अपनी सर्विसेज के जरिए इन शीट्स को हम तक ना पहुंचाता तो क्या हम अपनी नीड को पूरा कर पाते? बिल्कुल भी नहीं। तो यानी कि दोस्तों यहीं से हम ये बहुत अच्छे से समझ चुके हैं और कह सकते हैं कि ये तीनों सेक्टर्स इस तरह से इंटरलिंक्ड हैं कि एक सेक्टर का काम पूरी तरह से अफेक्ट करेगा बाकी दोनों सेक्टर्स के काम को। अगर किसी भी एक सेक्टर का काम नहीं हुआ या उसने अपना रोल प्ले नहीं किया तो दोनों सेक्टर्स के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा अपने रोल को प्ले करना, जिसकी वजह से Economic Activities की सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी। हम सब अपनी नीड्स को पूरा ही नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ हमने कवर कर लिया है हमारे आज के टॉपिक को, जहां से हम बहुत अच्छे से इन तीनों सेक्टर्स के बारे में, इनके रोल के बारे में और इनकी इंटरलिंकिंग के बारे में समझ चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलकर जानेंगे कि इन तीनों सेक्टर्स में प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर में डिफरेंस क्या है, जब हम इन तीनों सेक्टर्स को कंपेयर करेंगे। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching.
I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए pustack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.